हार्ट का मितलब क्या है इसमें इस्पेश्च्छलिजम में हार्ट बोलते हैं हार्ट मीज़ गौट अर्थ मन करता है उसका कोई भी यह दिया आपको अर्थ दिया जाएगा तो आप उसके बारे में सोचना शुरू कर देंगे उसके बारे में फिर से एक मानसिक धारणा बना लेंगे अर्थ मत पूछिए बस इतना समझ लेजिए कि मन सीमित है और यह समझने के लिए आपको इमानदारी से मन की सीमाओं को देखना पड़ेगा मन सीमित है और मन के आगे जो है वो उस अर्थ में है नहीं जिस अर्थ में मन है है शब्द ही वहाँ पर लागू नहीं होता लें इतना तो पक्का है कि मन की सीमा है मन रुख जाता है सीमा है तो मन के आगे भी कुछ होगा किसी और आयाम में होगा अचिन्ते होगा पर वो जो कुछ भी है जिसमें मन प्रवेश नहीं कर सकता जो मेरी साधारन क्षमता के बाहर का है उसे रदय कहते हैं उसके बारे में विचार आपको बहुत कुछ नहीं बता पाएगा बस ऐसे समझ लीजिए कि जीवन में वो जो भी कुछ है जिससे आपको सुकून है शांती है पर जिसका कोई अर्थ कोई कारण नहीं न खोजा जा सकता है वो खृदय से समबंधित है क्यों आपको खुला आसमान भाता है पक्षी की उड़ान क्यों आपको निस्तब्ध कर जाती है इनके कोई कारण नहीं है चलते चलते अचानल ठीठक के खड़े के हो जाते हैं अनायास प्रेम क्यों पकड़ लेता है आपको मन सोच सोच के भी कुछ पता नहीं लगा पाएगा आपको दुनिया की सारी सहूलियतें मिली रहें आपको लेकिन फिर भी आजादी क्यों प्यारी होती है मन इसका कोई कारण नहीं दे पाएगा ये इर्दे हैं वहां जाने की कोशिश मत करिये वहां जाने के लिए तत्पर मत होईए आपकी सतरकता आपको हाने ले जाग पाएगी सतरक होके किसी को प्रेम में उतरते देखा है हृदे को जिसे जानना हो उसे तो हृदे से जीना पड़ेगा जो दिल से जीते हैं वो दिल को जानते हैं जो आत्मा से जीते हैं मात्र वही आत्मा को जान पाते हैं पराम जिग्यासो की साधक की अक्सर एक्छा ये रहती है कि बौत्धिक मार्ग से जान लूँ प्रिभाशित कर लूँ ख्याल बनाके जिहन में बंद कर लूँ तुम्हारे जिहन में समा सकता तो तुम ही खुदा थे